Elite Study platform पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे Himachal Pradesh Public Service Commission Shimla के द्वारा Himachal Pradesh Administrative Services Competition Examination दो हज़ार तेईस की जो प्रीलिमिनरी परीक्षा की डेट है उसका निर्धारण कर दिया गया है। तेईस जुलाई दो हज़ार तेईस को ये आपकी परीक्षा होगी। जैसा कि आपको ज्ञात है, इस परीक्षा के दो सत्र होते हैं आपके। पेपर वन आपका दस बजे से लेकर बारह बजे तक होगा और पेपर टू की जो समय सारणी रहेगी दो बजे से लेकर चार बजे के बीच में होगा। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे मई क्लोजिंग पे है। आज जब इस वीडियो को रिकॉर्ड किया जा रहा है इकतीस मई दो हज़ार तेईस है, तो आपके पास अब एक महीना बाईस दिन बचते हैं इस पूरी की पूरी परीक्षा को कंक्लूड करने के लिए। यदि आप नियमित रूप से Elite Study टीम के वीडियो सुनते होंगे, हमारी टीम ने आपको बार बार यही एडवाइस किया है। बहुत से अभ्यर्थियों के हमें व्हाट्सएप आते थे, यूट्यूब पे कमेंट्स आती थी कि आखिरकार एच ए एस की एडवर्टीज़मेंट कब आएगी। तो हमारी टीम की तरफ से ये इनपुटिंग की जाती थी कि आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिएगा, क्योंकि ये सब कुछ हमें पता था कि बहुत जल्दी फिक्स होने वाला है। तो उसी के अनुरूप आप देख रहे होंगे अब आपके पास बहुत ही कम समय है। इस बहुत ही कम समय में आप अपनी परीक्षा को कैसे तैयार कर सकते हैं, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। यदि आप पिछले दो वर्षों के एच पी ए एस का पेपर देखेंगे तो आप वहां पे पाएंगे बहुत ही पेपर में जो परिवर्तन है वो बहुत परिवर्तन उसमें कर दिया गया है। पहले देखिए सीधे स्टैटिक जी के के प्रश्न वहाँ पे पूछे जाते थे, अब स्टैटिक जी के को बहुत ही कम दो या चार परसेंट की तवज्जो दी जा रही है। अब आपकी जो प्रश्नों की वहाँ पे पूछने की जो एग्जामिनर की विधि है बिल्कुल परिवर्तित हो चुकी है। तो इस परिप्रेक्ष्य में यदि हम देखें तो यहाँ पर आपको बहुत ही डीप स्टडी करनी पड़ेगी, लेकिन प्रश्न वही है, आखिरकार आप अभी डेढ़ महीने का जो करीब करीब का समय है आपके पास, इसमें आप इस स्टडी को कैसे कंक्लूड कर सकते हैं। सबसे पहले हम आपको बताएंगे जो सिविल सर्विसेज के फोर पिलर्स होते हैं, इंडियन पॉलिटी है, हिस्ट्री है, इकोनॉमी है और जियोग्राफी है। जितना भी हो सकता है आप इन फोर पिलर्स को अभी आपको इनको बार बार रिवाइज करना है। यदि हम पिछले दो वर्षों का ट्रेंड देखें जिसमें इस परीक्षा का परिवर्तन किया गया है, आठ से लेकर ग्यारह के बीच में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उन फोर जो पिलर्स है इसी से पूछे जा रहे हैं। तो मतलब आप कुल मिलाकर के यहाँ पे देखेंगे जो सर्विसेज की यहाँ पे इंडियन हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी और जियोग्राफी को हम मिला लें तो चालीस प्रश्न आपके यहाँ से आ रहे हैं। बारह से पंद्रह प्रश्न आपके साइंस और इन्वायरमेंट से पूछे जा रहे हैं, जो ऑन एवरेज हमारी टीम ने अभी तक इसे कैलकुलेट किया है। और देखिए एच पी जी के में कई बार हमें वेरिएशन देखने को मिलता है, कई बार बीस से पच्चीस प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, तीस तक भी आंकड़ा पहुंच जाता है। लेकिन गत दो वर्षों में ये जो बैलेंस है हमारा पंद्रह से बीस के बीच में ही ये देखने को मिला है। हो सकता है इसमें दो या चार करंट अफेयर्स ऊपर नीचे हो जाए।
तो देखिए यहाँ पे यदि आप देखेंगे, यदि हम पांच चीज़ों को अभी पकड़ लें, Indian history, polity, economy, geography और H P G K including current affairs और साइंस को भी यदि आप यहाँ पे छठे विषय के तौर पे ले लेंगे तो आप देखिए कम से कम आपका जो पेपर का है सत्तर से अस्सी प्रश्न आपके यहीं से बन रहे हैं। तो आपको सत्तर से अस्सी प्रश्न को पक्के करने के लिए आप इन चीज़ों को अच्छे से कर लीजिएगा। इसके बाद आपको थोड़े से नेशनल के करंट अफेयर्स पढ़ने हैं। आजकल साइंस और टेक्नोलॉजी से भी प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इसमें पूछे जा रहे हैं और कुछ स्टैटिक जी के भी दो से पाँच परसेंट इस परीक्षा में पूछी जा रही है। यदि हम प्रीलिमिनरी परीक्षा की बात करें तो आपको अब एक पकड़ बनानी होगी और इन परीक्षा के अंतिम दिनों में आपके पास कुछ ऐसी अध्ययन सामग्री होनी चाहिए जो कि आपकी तैयारी को बिल्कुल मजबूती से आगे पहुंचाए। तो हमारी टीम देखिए नियमित रूप से आप लोगों को गाइड करती है। सबसे पहले तो हम देखिए यहाँ पे बात करेंगे कि करंट अफेयर यहाँ पे कितने पुराने पूछे जा सकते हैं। आप ध्यान से इस वीडियो को सुनिएगा, आपको ऐसी जानकारियाँ मिलेगी जो कि हमारी टीम का बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है इस परीक्षा का। तो देखिए सबसे पहले तो हम आपको ये बताना चाहेंगे कि देखिए अब यदि पेपर आपका जुलाई में होने जा रहा है तो इसमें निश्चित तौर पे जो करंट अफेयर है वो जून से पहले पहले के जून को हम सिर्फ रिवीजन के तौर पे लेंगे, एक दिन में उसको कंक्लूड करेंगे। लेकिन अभी आपको जो करंट अफेयर पढ़ने होंगे एक जनवरी दो हज़ार बाईस से लेकर आप ये मान के चलिए इकतीस मई दो हज़ार तेईस तक के करंट अफेयर्स आपको करने हैं। और करंट अफेयर्स हमें ऐसे चाहिए जो हिमाचल प्रदेश को विशेष तौर पे कवरअप करते होंगे। जैसा आपने देखा तैंतीस परसेंट का दावा किया जाता है Himachal Pradesh public service commission Shimla के द्वारा कि इसमें हिमाचल प्रदेश के प्रश्न ही पूछे जाते हैं। और देखिए आपको मुख्य परीक्षा में G S one two three में हिमाचल प्रदेश को रिप्रेजेंट करना है, तो वहाँ पर आप कैसे बच पाएंगे यदि आपके पास डाटा ही अपडेट नहीं है। आप जगमोहन बलोखरा सर की बुक पढ़िए, के एस ठाकुर सर की बुक आती है हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन, उस किताब को पढ़िए आप। लेकिन आपको जो डाटा है उसको अपडेट कैसे करना है वो आपको करंट अफेयर ही कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारी टीम के द्वारा आपकी इस समस्या का समाधान किया गया है। पिछले एक बरस के एक जनवरी दो हज़ार बाईस से लेकर इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस के ईयरली करंट अफेयर की बुक विशेष तौर पे एच एस अलाइड नायब तहसीलदार की परीक्षा के लिए लॉन्च की गई है। इसमें आपको मिलते हैं डे टू डे के हिमाचल प्रदेश के राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और विशेष तौर पर हिमाचल प्रदेश सरकार का जो गिरिराज समाचार पत्र आता है वो सारे के सारे करंट अफेयर्स यहाँ पे इंक्लूड किए गए हैं। साथ में देखिए इस किताब का इंग्लिश वर्जन लॉन्च किया गया है। इंग्लिश वर्जन में सिर्फ आपको मिलेगा हिमाचल प्रदेश की ईयरली करंट अफेयर्स और गिरिराज समाचार पत्र का सारांश। <coughs> तो आप सिंपली डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पे भी आप क्लिक करेंगे, या आप Elite Study कोरोटिन वेबसाइट से भी यदि आप हिंदी मीडियम में आसानी से समझते हैं तो आप हिंदी मीडियम को ऑप्ट कीजिए। यदि आपका इंग्लिश मीडियम है तो जो अपनी स्क्रीन पे आप किताब देख रहे हैं ये आपके लिए लाभदायक साबित होगी।
उसके बाद आपको आगे क्या करना है, जनवरी से लेकर अप्रैल तक की Elite Study टीम की सेम बुक है, हिमाचल प्रदेश राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर से, इसको आपको पढ़ना है। उसके बहुत ही संक्षिप्त और नोट्स की फॉर्म में सारा काम आपका दो से चार दिनों में हो जाना चाहिए। उसके बाद आपको इसको एक से दो बार रिवाइज भी करना है। साथ में हम आपको यहाँ पे बता दें कि आपको हिमाचल प्रदेश और केंद्र सरकार का जो बजट और आर्थिक सर्वेक्षण है पिछले कम से कम दो वर्षों का संक्षिप्त नोट्स की फॉर्म में होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये चीज़ें जो सरकार का जो बजट है ये आपको एक विजन दिखाएगा कि सरकार किस सेक्टर में क्या लेकर आई है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में नई सरकार बनी है, इस नई सरकार का ये पहला बजट और इकोनॉमिक सर्वे है। तो यहाँ से तो देखिए निश्चित तौर पर आपको डाटा सरकार का विजन देखिए, बिल्कुल जो पहला बजट होता है वहीं से सरकार के पाँच वर्षों का विजन बनता है। तो ये पूरा का पूरा आपको इस डॉक्यूमेंट में मिलेगा जो आपको यहाँ पे पब्लिश किया गया है Elite Study टीम के द्वारा, हिमाचल प्रदेश और केंद्र सरकार का बजट तथा आर्थिक सर्वेक्षण। उसके बाद देखिए हम आपको इस परीक्षा में रिस्क नहीं लेंगे, आप Indian history, polity, economy, geography है, साइंस से अपने लेवल पे कर लीजिएगा। इसके बाद आपको Elite Study की वेबसाइट पे ही जाना है और वहाँ पर आपको एक प्रीवियस पेपर से Elite Study टीम की किताब आती है। एक किताब के अंदर आपको हिमाचल प्रदेश के पिछले दस वर्षों के एच एस के पेपर मिलेंगे। उसके साथ में आपको एच एस में एच एस के अलावा अलाइड सर्विसेज है, नायब तहसीलदार के पेपर भी वहाँ पे डाले गए हैं। वो आपको इसलिए पढ़ने होंगे, क्विक सा रिवीजन करना होगा। यदि उस किताब से पाँच या छः प्रश्न भी रिपीट हो जाते हैं तो आप हमेशा याद रखिएगा एच एस के प्रारंभिक की परीक्षा में आपको एक एक नंबर के लिए एक एक किताब पढ़नी पड़ती है और जो रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं वो आपको मेरिट में हेल्प करते हैं, क्योंकि वहाँ से उनके सही होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। तो उस प्रीवियस बुक से आपको ये भी पता चलेगा कि परीक्षा का स्तर क्या है, किस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो ये दो तीन किताबें जो हमारी टीम ने आपको बताई ये कम समय में आपकी हेल्प करेगी और अच्छे से आपको अब रिवीजन के ऊपर फोकस करना होगा। डेढ़ महीने में देखिए अब आप थोड़ा सा जो आपकी मेन की तैयारी चल रही होगी उसे भी आप रोक सकते हैं। उसे आप इसलिए रोक सकते हैं क्योंकि यदि आपका प्रीलिमिनरी ही नहीं हुआ तो आप मेन में जा करके क्या करेंगे, मेन की तैयारी को करके क्या करेंगे। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल फोकस्ड स्टडी करनी है, कुछ फैक्ट्स लेने हैं और जो पेपर का नवीनतम पैटर्न है उसको भी आपको यहाँ पे थोड़ा सा डाइजेस्ट करना है, उसे भी अपनी तैयारी के साथ में एडजस्ट करना होगा। तो इन सारी चीज़ों को यदि आप ध्यान में रखेंगे तो आप निश्चित तौर पे सफल हो सकते हैं। तो आप Elite Study कोरोटन वेबसाइट को विजिट कीजिए और जो जो किताबें आपको लगती है उन्हें एक्सप्लोर कीजिएगा और नियमित रूप से आप पढ़ते रहिएगा। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.